बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Today's topic of discussion is past UQ of gram negative cocci. तो आज की इस वीडियो के अंदर ग्राम नेगेटिव कोकाई और निजीरिया के यूक्यू को डिस्कस करने वाले हैं। रिलेटिवली ये चैप्टर तो बहुत छोटा है, लेकिन इसमें से जो यूक्यूज है वो ग्राम पॉजिटिव कोकाई से भी ज़्यादा है। तो इसके तकरीबन क्वेश्चंस है, टेन क्वेश्चंस है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लेना। स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन नंबर वन है। तो एक बात आप समझ लेना कि अगर वो हेडेक की बात करेगा, नेक की स्टिफनेस है, रिजिडिटी है, फीवर है, तो वो मेनिंजाइटिस की तरफ जा रहा है। अगर डिसयूरिया, यूरिथ्रल डिस्चार्ज है, वेजाइनल डिस्चार्ज है, सैल्पिंजाइटिस है, तो वो निजेरिया गोनोरिया की बात कर रहा है। बस इसी तरह से आपने सारे सिनेरियो को सॉल्व करना है इस चैप्टर के। तो स्टार्ट करते हैं। तो पहला है painful urination, most probably Neisseria gonorrhoeae को इंडिकेट करता है। येलो क्रीमी पस का डिस्चार्ज है, ओके। तो आपने क्या करना है, आइसोलेशन और आइडेंटिफिकेशन। इन शॉर्ट इसके लेबोरेटरी डायग्नोसिस वगैरह पूछ रहे हैं। तो लेबोरेटरी डायग्नोसिस होती है तो पहले ग्राम स्टेनिंग करेंगे। तो माइक्रोस्कोपिक ग्राम स्टेनिंग के अंदर gram negative kidney shape diplococci होगी। ये किडनी शेप डिप्लोकोकाई और कोई भी नहीं हो सकता, सिर्फ यही होती है। तो kidney bean shape, kidney bean shape, जबकि लैंसेट होते हैं वो स्ट्रेप्टोकोकस नमूनिया ही है। इसके बाद ऑक्सीडेज पॉजिटिव है, कल्चर के अंदर पता चल जाएगा। माल्टोज फर्मेंटेशन नहीं करते। इसके अलावा जो न्यूक्लिक एसिड एम्पलीफिकेशन टेस्ट होते हैं और फ्लोरेसेंस एंटीबॉडी स्टेनिंग होती है। फ्लोरेसेंस एंटीबॉडी स्टेनिंग याद करना कि ये उसके लिए भी थी, एफ बी ए, ठीक है, जो सॉरी एफ टी ए था, F T A A B S, ये हमने कहाँ पे पढ़ा हुआ था, स्पेसिफिक फाइंडिंग थी ट्रिपोनिमा पैलिडम की। मेल्स के अंदर तो हम सिर्फ ग्राम नेगेटिव डिप्लोकोकाई को देखते हैं within polymorphonuclear neutrophil in urethral discharge, तो इसी पॉइंट से डायग्नोसिस मिल जाएगा। लेकिन फीमेल के अंदर पूरा का पूरा स्टेप्स करने करते हैं, यानी पूरा माइक्रोस्कोपी के अलावा कल्चर वगैरह करना पड़ता है, न्यूक्लिक एसिड एम्पलीफिकेशन टेस्ट है, फ्लोरेसेंस एंटीबॉडी टेस्ट होता है। Name the other closely related human pathogen. तो क्लोजली रिलेटेड ह्यूमन पैथोजन कौन सा होता है? निजेरिया मेनिंजाइटिस होता है, जो मेनिंजाइटिस और मेनिंजोकॉक्सीमिया करवाता है। इसकी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी के अंदर ये है कि जो पॉलीसेकेराइड कैप्सूल है और पॉलीसेकेराइड कैप्सूल इम्यूनोजन होता है वैक्सीन के अंदर। ओके, ठीक हो गया। क्वेश्चन नंबर टू की तरफ आती है। इनफर्टिलिटी स्टेटस है, ओके, फैलोपियन ट्यूब ब्लॉक हो गई है। अब वुमेन के अंदर cervicitis, salpingitis, purulent discharge, pelvic inflammatory disorder, intra sorry intermenstrual bleeding, ये किससे होती है? निजेरिया गोनोरिया से होती है। तो मोस्ट प्रोबेबली किसको बता रहे हैं? गोनोकोकस को बता रहा है। लेबोरेटरी डायग्नोसिस किस तरह से परफॉर्म करेंगे? तो लेबोरेटरी डायग्नोसिस बता चुका हूँ, ग्राम स्टेनिंग है। ओके, तो जो मेल्स के अंदर gram negative diplococci polymorphonuclear neutrophil के अंदर मिल जाती है यूरिथ्रल डिस्चार्ज के अंदर, तो वो काफी है डायग्नोसिस के लिए। लेकिन फीमेल के अंदर ग्राम स्टेनिंग करना और इसको इंटरप्रेट करना काफी ज्यादा मुश्किल है। दैट इज वाई कल्चर वगैरह करेंगे, क्योंकि जो ग्राम स्टेनिंग होती है सर्विकल स्पेसिमन के ऊपर वो फॉल्स पॉजिटिव भी हो सकती है, क्योंकि नॉर्मल फ्लोरा के अंदर ग्राम नेगेटिव डिप्लोकोकाई होती है, तो फॉल्स पॉजिटिव भी हो सकती है। क्यों? क्योंकि gram negative diplococci normal flora के अंदर होती है सर्विक्स के अंदर, और ये फॉल्स नेगेटिव भी हो सकती है, बिकॉज कभी कभार ऐसा होता है कि ऑयल इमर्शन लेंस से हमें डिप्लोकोकाई नजर ही नहीं आती। ओके, तो फॉल्स नेगेटिव और फॉल्स पॉजिटिव दोनों हो सकता है। That is why gram staining female के अंदर नॉर्मली नहीं करते होते, हम कल्चर करते होते हैं फॉर द डायग्नोसिस। ओके, ठीक हो गया।
तो जो स्पेसिमेन होती है लाइक यूरिथ्रा की है, सर्विक्स की है, उनको थेयर मार्टन मीडियम के ऊपर ग्रो करते हैं। थेयर मार्टन मीडियम ऐसा मीडियम होता है जो चॉकलेट एगर का होता है, इसमें एंटीबायोटिक होती है। एंटीबायोटिक के एटलीस्ट चार नाम आने चाहिए। वेनकोमाइसिन कौन कौन सी एंटीबायोटिक होती है? वेनकोमाइसिन है, कोलिस्टिन है, निस्टैटिन है और ट्राइमिथोप्रीम होती है, ताकि नॉर्मल फ्लोरा को सप्रेस कर दे। तो अगर आपको ऑक्सीडेज पॉजिटिव कॉलोनी देखने को मिले तो वो ग्राम नेगेटिव डिप्लोकोकाई को इंडिकेट कर लेता है। और इसकी स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन किस तरह से हो सकती है कि आपको पता है कि जो माल्टोज के फर्मेंटेशन है वो निजेरिया मेनिंजोकोकस करता होता है, लेकिन ये नहीं करता। तो माल्टोज के फर्मेंटेशन कर लो, फ्लोरेसेंस एंटीबॉडी टेस्ट कर लो, वो आगे और डिफरेंशिएट कर देगा। इसके अलावा सबसे बेस्ट जो होता है, ओके, जो स्क्रीनिंग पर्पस वगैरह के लिए यूज होता है, हाईली सेंसिटिव और हाईली स्पेसिफिक होता है, वो है न्यूक्लिक एसिड एम्पलीफिकेशन टेस्ट, जिसके अंदर आपको गोनोकोकस के न्यूक्लिक एसिड देखने को मिलते हैं। ओके, ठीक हो गया। लेकिन जो सीरोलॉजिकल टेस्ट होती है वो किसी काम के नहीं होते। नेक्स्ट हम चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा है? Young fashion designer present to the urology ward with a complaint of creamy yellowish urethral discharge. Creamy yellowish urethral discharge है, तो ये सिनेरियो है। अच्छा, तो आपको सारे डिजीज का बता देता हूँ। ये गोनोकोकस को इंडिकेट कर रहा है, लेबोरेटरी डायग्नोसिस पूछ रहा है और ये कह रहा है कि दूसरे ग्राम नेगेटिव कोकस कौन से हो सकते हैं और उसके एंटीजेनिक स्ट्रक्चर। तो आपको बताता जाऊँ कि जो क्लिनिकल फाइंडिंग होती है इसके अंदर गोनोकोकाई के अंदर, तो जो गोनोकोकाई जो क्लिनिकल फाइंडिंग होती है वो लोकलाइज्ड भी होती है और हम कह सकते हैं लोकलाइज्ड के अलावा कुछ सिस्टेमिक भी होती है, डिससेमिनेटेड भी होती है, यानी इसका लोकलाइज्ड इन्फेक्शन होता है जो कि जेनिटल ट्रैक में होता है। जेनिटल ट्रैक में जो यूरिथ्राइटिस करवाता है और सर्विसाइटिस करवाता है, ठीक है, यूरिथ्राइटिस और सर्विसाइटिस है। उसके अलावा डिसेमिनेटेड इन्फेक्शन भी हो सकता है जिसको बोलते हैं गोनोकोकल बैक्टीरीमिया, ठीक है। आगे असेंडिंग इन्फेक्शन भी हो सकता है जिसको पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज बोलते हैं, डिसेमिनेटेड भी हो सकता है जिसको डिसेमिनेटेड गोनोकोकल इन्फेक्शन बोलते हैं, न्यूनेटल भी हो सकता है जिसको ऑप्थेल्मिया न्यूनेटोरम बोलते हैं, ठीक हो गया। जबकि मेनिंजो मेनिंजोकोकस या मेनिंजाइटिस वाले था, मेनिंजाइटिस वाला था, वो सिर्फ पायोजेनिक मेनिंजाइटिस और मेनिंजोकॉक्सीमिया वगैरह करवाता है। ओके, ठीक हो गया। यानी जो मेल्स होते हैं वहाँ पर यूरिथ्राइटिस है, डिसयूरिया होता है, पेनफुल मिक्चुरेशन है, पुरुलेंट डिस्चार्ज है और एपिडाइडिमिटिस होता है। फीमेल के अंदर जो इन्फेक्शन होता है वो एंडोसर्विक्स के अंदर लोकलाइज्ड होता है, वहाँ पे पुरुलेंट वेजाइनल डिस्चार्ज कराएगा और इंटरमेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग करवाएगा जिसको कहते हैं सर्विसाइटिस, ठीक हो गया। यानी सर्विसाइटिस में पुरुलेंट वेजाइनल डिस्चार्ज होगी और इंटरमेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग होगी। जो कॉम्प्लिकेशन होती है जिसको हम असेंडिंग इन्फेक्शन कहते हैं तो वो यूट्राइन ट्यूब का होता है जिसको साल्पिंजाइटिस कहते हैं। साल्पिंजाइटिस की वजह से दो चीजें होती है, जैसे पिछले सिनेरियो में बताया था, इनफर्टिलिटी और दूसरा एक्टोपिक प्रेगनेंसी वगैरह हो सकती है। इसके बाद डिसेमिनेटेड इन्फेक्शन है। डिसेमिनेटेड इन्फेक्शन में अगर ये जॉइंट्स के पास जाएगा तो ये आर्थराइटिस करवाएगा, टेंडन के साइनोवियल शीथ के पास जाएगा तो ये टीनोसाइनोवाइटिस करवाएगा, स्किन के पास जाएगा तो ये पस्ट्यूल वगैरह करवा देता है। जो डिसेमिनेटेड इन्फेक्शन है ये सेप्टिक आर्थराइटिस करवाता है सेक्सुअली एक्टिव डिजीज के अंदर, ठीक हो गया। ओके, और जो न्यू नेट होते हैं, न्यू नेट के अंदर ये क्या करवाता है, न्यू नेट के अंदर ऑप्थेल्मिया न्यूनेटोरम करवाता है, ठीक है, क्योंकि जो गोनोकोकल इन्फेक्शन है वो मदर पैसेज वे से एक्वायर्ड हो सकता है during the passage through the birth canal, तो उसको ट्रीट करने के लिए एरिथ्रोमाइसिन के ऑइंटमेंट या सिल्वर नाइट्रेट वगैरह को अप्लाई करते हैं। कहती है कि जो दूसरे सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है लाइक साइफिलस है और नॉन गोनोकोकल यूरिथ्राइटिस जो क्लैमिडिया ट्रैकोमेटिस के साथ होता है, तो वो भी हमें गोनोरिया के साथ मिलकर गोनोरिया के साथ देखने को मिल जाता है, यानी जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है साइफिलस और नॉन गोनोकोकल यूरिथ्राइटिस जो क्लैमिडिया ट्रैकोमेटस होता है वो भी गोनोरिया के साथ एग्जिस्ट कर सकते हैं, तो आपको डिफरेंशिएट करना चाहिए। इसके बाद है फीवर, हेडेक, नेक स्टिफनेस और रिजिडिटी है, इंक्रीज पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर न्यूट्रोफिलस सीएसएफ के अंदर। अब ये किसको इंडिकेट कर रहे हैं? निजेरिया मेनिंजाइटिस को इंडिकेट कर रही है। ओके, तो जो निजेरिया मेनिंजाइटिस है जिसको मेनिंजोकोकस बोलते हैं, ये डिप्लोकोकाई है, बीन शेप है, चॉकलेट एगर के ऊपर कल्चर हो जाते हैं, लेकिन उस कंडीशन के अंदर जब आप स्टीराइल साइड से सैंपल को ऑब्टेन करें, लेकिन जब आप नॉन स्टीराइल साइड से ऑब्टेन करते हो तब आप थायर मार्टिन मीडियम को यूज करते हो लाइक गोनोकोकस के लिए। इनके एंडोटॉक्सिन के अंदर लाइपोओलिगोसैकेराइड होता है और किसी के अंदर भी लाइपोओलिगोसैकेराइड नहीं होता, तो फिर इसको आप देख लेना। पॉलीसैकेराइड कैप्सूल इनका आ, क्या होता है, विरुलेंस फैक्टर होता है। अच्छा, तो पॉलीसैकेराइड कैप्सूल के पास चार प्रॉपर्टी होती है और ये तीन इनकैप्सुलेटेड बैक्टीरिया के पास होता है जो पायोजेनिक होते हैं, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनियाई, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा और मेनिंजोकोकस होता है। इसके चार प्रॉपर्टीज होती है पॉलीसैकेराइड कैप्सूल की। पहली बात कि विरुलेंसी को बढ़ा देता है बाय एंटी फैगोसिटिक एक्शन। दूसरा, इसके पास एंटीजन होते हैं जो सीरोलॉजिकल ग्रुप को डिफाइन करते हैं, यानी एंटीजेनिक वेरिएशन इसी की वजह से होती है, यानी विरुलेंसी भी है, एंटी यानी सीरोलॉजिकल फाइंडिंग वगैरह में भी आता है, और ये एंटीजन होता है जो आप लेबोरेटरी डायग्नोसिस के अंदर देखते हो। और लास्ट है कि एंटीजन होता है वैक्सीन के अंदर। ठीक हो गया। पॉलीसैकेराइड कैप्सूल है जो एंटीफैगोसिटिक होता है, एंडोटॉक्सिन फीवर और शॉक करवाता है, फैक्टर एच बाइंडिंग प्रोटीन है जो सी थ्री पी को इनहिबिट कर देगा, कॉम्प्लीमेंट को एक्टिवेट नहीं होने देगा, और आईजीए प्रोटीएज है, आईजीए प्रोटीएज की वजह से अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन करवाएगा। फीवर, स्टिफ नेक होती है, हेडेक होता है और पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर न्यूट्रोफिल होती है स्पाइनल फ्लूइड के अंदर। ठीक हो गया। यहाँ पर एक सिंड्रोम का नाम लिखा हुआ है मेनिंजोकॉक्सीमिया के अंदर, वाटर हाउस फ्रेडरिक्सन सिंड्रोम। इसके अंदर हाई फीवर होता है, वाइड स्प्रेड परपरा है, डिसेमिनेटेड इंट्रावेस्कुलर कोagulation है, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया होता है और एड्रिनल इंसफिशिएंसी होती है। असल में ये सेप्टिक शॉक वाली कंडीशन होती है जिसमें सेप्टिक शॉक वाली चीजें देखने को मिल रही है, लाइक हाई फीवर है, हाइपोटेंशन है, पेटीचियल और पुरपुरिक रैशेस वगैरह होते हैं। ठीक हो गया, ओके। और हम इसका डायग्नोसिस किस तरह से बनाते हैं? फीवर से, हेडेक से, स्टिफ नेक से और polymorphonuclear neutrophil in the spinal fluid से। बाकी लेबोरेटरी डायग्नोसिस आपको बता चुका हूँ कि ग्राम स्टेनिंग होती है, gram negative kidney shape diplococci है, ऑक्सीडेज पॉजिटिव होता है, माल्टोज फर्मेंटेशन होती है, कॉलोनी चॉकलेट एगर के ऊपर ग्रे कलर की होती है, लैटिस एग्लूटिनेशन टेस्ट और इम्यूनोफ्लोरेसेंस टेस्ट होते हैं। ओके, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं कि अब स्टिफनेस ऑफ नेक है, इरेगुलरली शेप एकाइमोसिस है, पुरपुरल हेडेक है, तो डायग्नोसिस क्या होगा? Waterhouse Friderichsen syndrome. Okay, meningitis का इन्फेक्शन है। इसकी पैथोजेनेसिस पूछ रहे हैं तो पैथोजेनेसिस के अंदर क्या होता है? कैप्सुलर पॉलीसैकेराइड है जो कि फेगोसाइटोसिस को रेजिस्ट करता होता है, एंडोटॉक्सिन होती है, फैक्टर एच बाइंडिंग प्रोटीन होती है और आईजीए प्रोटीएज होता है। तो आपने इसकी पैथोजेनेसिस के अंदर ये चीजें लिख देनी है। ओके, ठीक हो गया। फैक्टर एच बाइंडिंग प्रोटीन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सी थ्री बी को इनएक्टिवेट कर देती है, क्योंकि जो फैक्टर एच होता है मेनिंजोकोकस के पास तो वो सी थ्री बी की ऑप्सनाइजिंग एक्टिविटी को कम कर देगा। ओके, अगर लेट एक्टिंग कंपोनेंट की या लेट एक्टिंग कॉम्प्लीमेंट की डेफिशिएंसी होती है लाइक सी सिक्स से लेकर सी नाइन की, तो इसकी वजह से क्या होता है, इनकी इन्फेक्शन काफ़ी ज़्यादा कॉमन हो जाती है।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं कि रीटर सिंड्रोम वगैरह का पूछ रहा है। जो रीटर सिंड्रोम है वो यहाँ पे नहीं लिखा हुआ, बल्कि वो क्लैमिडिया वाले टॉपिक में लिखा हुआ है, क्लैमिडिया ट्रैकोमेटस में। जो रीटर सिंड्रोम है इसमें यूरिथ्राइटिस, यूवाइटिस और आर्थराइटिस होता है, यानी जो यूरिथ्रा और यूवियल ट्रैक और जॉइंट्स, इसके अगेंस्ट ऑटोइम्यून डिसऑर्डर एक्टिवेट हो जाता है। और जो क्लैमिडिया ट्रैकोमेटस है इसकी डिफरेंट इम्यूनोटाइप्स होती है, डिफरेंट सीरोटाइप होती है, लाइक ए बी सी ट्रैकोमा करवाती है, डी से लेकर की जेनिटल ट्रैक इन्फेक्शन करवाती है। मेल्स में नॉन गोनोकोकल यूरिथ्राइटिस है जिसमें नॉन पुरुलेंट यूरिथ्रल डिस्चार्ज होती है, जबकि गोनोकोकस में पुरुलेंट डिस्चार्ज होती है। डिसयूरिया होता है जो आगे एपिडिडिमाइटिस या प्रोस्टेटाइटिस करवा सकता है। फीमेल में साल्पिंजाइटिस और पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिसऑर्डर है। ओके, ठीक हो गया। अब जो रिमेनिंग क्वेश्चंस है वो इन्हीं के ऊपर डिपेंड करेगा, सिनेरियो देगा, fever, headache, stiffness of neck है, ओके, कर्निग साइन है, सब पॉजिटिव हो गए किसके अंदर, मेनिंजाइटिस के केस में। जबकि पेनफुल मिक्चुरेशन है, डिसयूरिया है, पुरुलेंट डिस्चार्ज है, तो वो सारा किसको इंडिकेट करेगा, वो सारा गोनोरिया को इंडिकेट करेगा। हाँ, गोनोरिया के अंदर आईजीए प्रोटीज होता है, आउटर मेम्ब्रेन प्रोटीन होती है जो विरुलेंसी प्रोवाइड करती है, लेकिन गोनोरिया के अंदर कोई पॉलीसेकेराइड कैप्सूल नहीं होता, बल्कि इसकी जो एंटीजेनिक वेरिएशन होती है पिलस प्रोटीन के ऊपर होती है, और इसके पास तीन आउटर मेम्ब्रेन प्रोटीन होती है। तो ये हो गया gram negative cocci के बारे में। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।